नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दीपक है। मैं आया हूँ सिक्सटी नाइन थाउजेंड भर्ती जो है उसके रिलेटेड थोड़ी सी बात करने। देखिए, कहीं ना कहीं पेच अटका हुआ है और अगर यूपी टीजीटी पीजीटी की बात करें तो यूपी टीजीटी पीजीटी लगभग लगभग ये क्लैरिटी आ गया है कि अभी कुंभ जो है उसके बाद कहीं ना कहीं देखने को मिलने वाला है। ठीक है, तो ये थोड़े टाइम के लिए और टाल दिया गया है। और देखिए, पहली बात तो मैं मानता हूं कि एक एक बहुत ही निराशा का माहौल जो है वो यूपी के अंदर स्टूडेंट में अभी बना हुआ है। स्टूडेंट कॉन्टीन्यूसली प्रोटेस्ट कर रहे हैं 69,000 भर्ती को लेकर। और चीज़ है, नई भर्ती की डिमांड की जा रही है। ये भी माना जा रहा है कि ऐसा ना हो जैसे यूपी टीजीटी के अंदर, पीजीटी के अंदर जो लास्ट विज्ञापन आया था सिर्फ उसका एग्जाम करा लिया जाए। लोग उससे बिल्कुल सेटिस्फाई नहीं होंगे। लोग कह रहे हैं कि आप नई भर्तियां निकालिए जिसमें जो अभी करंट की पॉपुलेशन है वो सारे लोग उस एग्जाम को भर पाए और उसमें कंपीट कर पाए। तो देखिए, मैं कल न्यूज़ चैनल थोड़ा फॉलो करता हूं, तो मैं टीवी में देख रहा था। ऑथेंटिकली अगर आप देखेंगे पीछे न्यूज़ चैनल का नाम भी I think नज़र आ रहा है। तो अगर मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं मेरी नज़र पड़ी है कि उपचुनाव से पहले हल निकालने की बात हो रही है। और देखिए, ये चीज़ जरूर ध्यान रखिएगा, गवर्नमेंट को ये सारी बात पता होती है कि स्टूडेंट कितना नाराज है, कौन कौन किस तरीके के लेवल पे नाराज है, है ना। गवर्नमेंट को उसका चुनावों में क्या इंपैक्ट पड़ना है। गवर्नमेंट को सिर्फ चुनाव से मतलब होता है, चुनाव जीतने से मतलब होता है ना। तो <coughs> सॉरी, तो गवर्नमेंट के ऊपर जो चुनाव का कितना असर इन चीजों का पड़ेगा, क्योंकि उन्हें नाराजगी सामने सामने नजर आ रही है। तो प्रधानमंत्री से यूपी के मुख्यमंत्री मिले हैं, है ना, और प्रधानमंत्री से बिल्कुल इस बात पर चर्चा हुई है उपचुनाव से पहले, है ना, हल निकालने पर बात। सूत्र लिखा है 69,000 शिक्षक भर्ती का जल्द हल निकलेगा, है ना। अगर मैं बात करूं तो ये देखिए 69,000 शिक्षक भर्ती मामले का निकल सकता है जल्दी हल, ठीक है। और यहां पर अगर मैं बात करूं तो ये जो 19,000 सीटों पर गड़बड़ वाला मामला था उसको लेकर जो है प्रधानमंत्री से यूपी के मुख्य योगी के दिल्ली दौरे से क्या निकला, है ना, शिक्षक मंत्री का विवाद जो है कहीं ना कहीं ये तो हमें पता है कि चर्चाएं हो रही हैं। जैसे कई लोग कहते हैं कि भाई ये तो भर्ती आएगी ही नहीं, इसका कुछ होगा ही नहीं। तो मैं थोड़ा उस मामले में हल्का पॉजिटिव रहता हूं कि भाई कम से कम चलो चर्चाएं हो रही हैं, बात हो रही है, अध्यक्ष बन गया है, डिले हो रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है और काफी डिले हो रहा है, उस पर नाराजगी भी जायज है लोगों की। बट इतना मैं भी मान के चल रहा हूं कि ये भर्ती हो सकता है कि रिसेंट टाइम में, क्योंकि गवर्नमेंट को भी पता है कि इलेक्शन में बिना भर्ती दिए जाने का मतलब क्या है, है ना, जनता कितनी नाराज है, लोग कितने नाराज है। तो गवर्नमेंट चाहेगी, अभी खैर बाई इलेक्शन होने थे नौ सीटों पर, है ना, दसवीं सीट पे तो हुआ ही नहीं था मिल्कीपुर पे जो, तो अगर मैं बोलूँ तो नौ पे होने थे, लेकिन किसी कारणवश जो है फिलहाल वो थोड़े टाइम के लिए टाल दिए गए हैं, ठीक है, त्योहारों की वजह से और सब चीज़ों की वजह से।
तो अभी वो इलेक्शन जो है आने वाले थोड़े समय में होंगे। गवर्नमेंट चाहेगी कि उससे पहले लोगों को कुछ ना कुछ जो हल जो है और कुछ ना कुछ एक कम से कम एक आइडिया जो है इन सब चीज़ों का दे दिया जाए। तो थोड़ा सा मैं चाहूँगा कि आप लोग पढ़ते रहें बस, है ना। मैं चाहूँगा गवर्नमेंट के खिलाफ प्रोटेस्ट भी करिए, गवर्नमेंट पे प्रेशर भी डालिए, बट मेक श्योर कि हम अपनी पढ़ाई भी करते रहें, क्योंकि at the end of the story हमारा जो एग्जाम निकलेगा वो पढ़कर ही निकलेगा। सुपर टेट का सिलेबस ले लीजिए, चाहे यूपी टेट का, या अगर मैं बोलूँ यूपी टीजीटी का, एक अच्छा खासा सिलेबस जो है वो होता है। तो आप अपनी तैयारी करिएगा, ठीक है। कोई भी जानकारी के लिए आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं, नंबर आपके सामने दिया हुआ है, ठीक है। और तैयारी में लग जाइए। मैं उम्मीद कर रहा हूँ चाहे छः महीने में आएगी, लेकिन किसी भी तैयारी के लिए हमें छः महीने भी चाहिए होते हैं और अपने लेवल पे उसकी तैयारी आपकी। चलिए, thank you so much guys. ये कुछ एक न्यूज़ थी जो मुझे दिखी, तो I thought of sharing with all of you. आप बस थोड़ा सा पॉजिटिव रहकर आगे बढ़िए, तैयारी करते रहिए। Thank you so much.